दोस्तों, अगर कॉमर्शियल कल्टीवेशन करना चाहते हैं या फिर घर में कटिंग लगाना चाहते हैं गुलदाउदी का, तो इस तरह के जो छोटे पौधे हैं ये पौधे आप कटिंग अप्रैल महीने में लगा लें और मई जून में आपका ये पौधा तैयार हो जाएगा। जून महीने में आपको क्या करना है, कॉमर्शियल कल्टीवेशन के लिए ये आपको खेती करनी है कैसे गुलदाउदी के लिए। ये सारे मदर प्लांट है गुलदाउदी के, यहाँ पर करीब डेढ़ सौ वैरायटी के गुलदाउदी हैं और यहाँ पर मैं दिखाता हूँ ये सारे मदर प्लांट है। और मदर प्लांट कैसे लगाते हैं, उसका कैसे ट्रीटमेंट करते हैं, कैसे इंसेक्टिसाइड देना चाहिए, कैसे फंगिसाइड देना चाहिए, कौन सा क्या करना चाहिए, सारा दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर जायंट वैरायटी बहुत सारा, करीब चालीस वैरायटी की जायंट वैरायटी है और करीब चालीस से पचास वैरायटी आपको यहाँ पर पॉम पॉम वैरायटी या फिर आपको जितने भी वैरायटी के गुलदाउदी आप देख सकते हैं Chrysanthemum के, ये सारे हैं। बहुत तरह के वैरायटी के आपके जायंट वैरायटी में, स्नोबॉल वैरायटी में या फिर पॉम पॉम में, हर तरह के जितने भी वैरायटी है गुलदाउदी की यहाँ पर मिलेंगे, आपको ये दिखाते हैं। तो पहले क्या करेंगे, वो जो पौधा आप तीन इंच के गमले में लगाए थे, जून महीने में आपको इसको मिट्टी में जहाँ पर भी आपको प्रोपागेट करना है, बड़ा करना है, या फिर आप दस इंच के गमले में चाहिए तो दस इंच के गमले में दो तीन पौधा इस तरह का लगा सकते हैं एक वैरायटी का। और देखिए ये जो है पौधा यहाँ से निकाला जा रहा है और इस तरह से ये बिठाया जाता है बेड में। और ये देखिए यहाँ पर रूट बॉल समेत नीचे की तरह से साफ़ कर लिया जाता है, साफ़ करके इसको बेड में बिठा दिया जाता है पौधे को। और बेड करीब रेस्ड बेड है, कम से कम सात आठ इंच मिट्टी से ऊपर है, जहाँ पर बारिश का पानी आए तो भीगे नहीं और बारिश का पानी जमेगा तो ये पौधा सड़ सकता है, इसलिए ये रेस्ड बेड है, करीब कम से कम सात आठ इंच लंबा ऊंचा बेड है। ये देखिए पूरा मिट्टी का बेड है। ये पहले बनाया जाता है मिट्टी का बेड, करीब दो तीन महीने पहले ये मिट्टी, वर्मी कंपोस्ट, काउडंग कंपोस्ट और उसके साथ बोन मिल, हॉर्न मिल, देखिए ये बेड मिट्टी का बेड बना लिया जाता है एक दो महीना पहले। उसके बाद इस तरह के बेडिंग लगा दिया जाता है। ये देखिए यहाँ से सारे ये कुछ स्पेशल वैरायटी है जो आपको हमारे फ्लोरेट्स वैरायटी बोलते हैं या फिर इस तरह के जितने भी वैरायटी है वो सारे वैरायटी यहाँ पर है। और इसका पूरा वीडियो देखिए, मैं दिखाता हूँ इसको कैसे केयरिंग करते हैं, कैसे कटिंग करते हैं, कैसे इसको कटिंग कर चेंज करते हैं, ट्रांसप्लांट करते हैं, सारा तरीका हम दिखाते हैं। ये देखिए ऊपर शेड है, ये बरसात के दिन में पानी नहीं गिरे इसमें, इसलिए ये शेड लगा दिया जाता है। टारपोलिन का शेड है, मोटा प्लास्टिक का। ये देखिए काफ़ी, ये काफ़ी मोटा प्लास्टिक है, इस तरह का शेड बना दिया जाता है। और शेड में, शेड के नीचे इस तरह का आपका ये पूरा देखिए नर्सरी का भी, भी सीन दिखा रहा हूँ मैं आपको। Panchananda Nursery, ये Bakhrahat में है, पश्चिम बंगाल में ठाकुरपुकुर के पास। और ये सारे जो है ये मदर प्लांट है, सैकड़ों वैरायटी के मदर प्लांट है। और हर एक बाई नेम आपको एक एक वैरायटी का पौधा यहाँ पर मिल सकता है। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका डिटेल्स दे दूंगा, मोबाइल नंबर दे दूंगा, इनसे कांटेक्ट करके अगर आप चाहें तो ऑनलाइन भी आप पौधा इससे खरीद सकते हैं। ये देखिए कितने फ्रेश पौधे हैं, ये सारे मदर प्लांट है। और एक एक मदर प्लांट से कम से कम भी बीस पच्चीस से ऊपर ज़्यादा कटिंग आपको हर साल मिलेगी। तो कम से कम यहाँ पर भी दस हज़ार के ऊपर मदर प्लांट है तो चार पाँच लाख कटिंग ये हर साल ग्रो करते हैं। तो चलिए हम दिखाते हैं इसका कटिंग कैसे लेते हैं, कैसे ग्रो करते हैं, कैसे इसका ट्रीटमेंट किया जाता है। सारा अंदर जाकर मैं दिखाता हूँ कि आपको क्या क्या ट्रीटमेंट कब कब करना है। आपको दो तीन चीज़ों का ख्याल करना है कि आपको इंसेक्ट का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, तो इंसेक्ट के लिए विशेष करके व्हाइट फ्लाई वगैरह का जितना भी है उसको बता रहे हैं मुझे कि ये पेगासस जो है इंसेक्टिसाइड वो एक ग्राम पर लीटर हर पंद्रह दिन में स्प्रे करते हैं। पेगासस नाम का एक इंसेक्टिसाइड है, वो आपको बहुत अच्छा काम करता है। वो आपको एक महीने में एक बार या पंद्रह दिन में एक बार आप स्प्रे कर देंगे तो इसका इंसेक्टिसाइड नहीं आएगा। और इसमें रेड स्पाइडर माइट, जिसको हम माकोर कहते हैं बांग्ला में, रेड स्पाइडर माइट का अटैक आता है, तो उसमें क्या करते हैं लोग, यहाँ पर काका नाम का एक इंसेक्टिसाइड आता है, काका, वो दो एम एल पर लीटर उन्होंने स्प्रे करते हैं पंद्रह दिन में एक बार, ताकि कोई भी रेड स्पाइडर माइट का अटैक नहीं आए। अगर रेड स्पाइडर माइट का अटैक आएगा तो आपका पौधा बिल्कुल ख़राब कर देगा। तो ये दो इंसेक्टिसाइड रखना आपको बहुत ज़रूरी है। इसके साथ उन्होंने मुझे बताया कि फंगिसाइड के हिसाब से उन्होंने साफ फंगिसाइड अप्लाई करते हैं दो ग्राम पर लीटर, और पंद्रह दिन में एक बार स्प्रे कर सकते हैं, करते हैं, या फिर आप दस दिन में पंद्रह दिन में एक बार पूरे पौधे को स्प्रे कर देंगे तो देखिए इस तरह पौधा। और एक बहुत ज़रूरी चीज़ उन्होंने बताया, इसमें बहुत सारे ब्रांच चाहिए, तो जो जो बड़े बड़े पत्ते हैं, ये बड़े बड़े पत्ते को आपको नीचे से हटाना पड़ेगा। बड़े बड़े पत्ते तो हटाने से क्या है, नीचे से क्या ऊपर से और नए नए ब्रांचेस आएंगे, जितने ज़्यादा ब्रांचेस आएंगे उतने आप कटिंग लगा सकेंगे। तो ये देखिए सारे बड़े बड़े पत्ते उन्होंने हटा देते हैं, इसके काफ़ी काम करते हैं लोग यहाँ पर। ये बड़े बड़े पत्ते नीचे साइड से हटा देते हैं, उसके बाद ऊपर की तरफ से साइड से बहुत सारे ब्रांच आते हैं, उसका ग्रोथ जो है बहुत फास्ट होता है। पत्ते अगर बड़े होते हैं तो उसका जो ग्रोथ है वो फास्ट नहीं होता है। तो इस तरह से ये एक टेक्निक उन्होंने बताया। और दूसरा है कि पत्ते के जो पौधे को जो है बिल्कुल साफ़ सुथरा रखना पड़ता है, तो वो साफ़ सुथरा रखने का टेक्निक भी उन्होंने दिखाया कि नीचे के जितने पत्ते हैं, नीचे की तरह जो पत्ते हैं उनमें फंगस का अटैक ज़्यादा आता है। चलिए दिखाते हैं नीचे का पत्ता का ट्रीटमेंट कैसे करते हैं। देखिए यहाँ पर काफ़ी सारा फंगस का अटैक आता है, तो उन्होंने क्या करते हैं सात दिन दस दिन में हर सात हर हफ्ते में नीचे के जितने पत्ते हैं ये हटा देते हैं, और बिल्कुल विशेष करके सूखे हुए पत्ते, सड़े हुए पत्ते सारे हटाते हैं। उससे पौधा क्या होता है बिल्कुल साफ रहता है और ब्रांचेस भी ज़्यादा आते हैं, पत्ते भी हरे भरे आते हैं नीचे अच्छे। इस तरह जितने भी फंगस का इन्फेक्टेड पत्ते हैं सारे उन्होंने हटा देते हैं। इस तरह से देखिए उन्होंने ये काम करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पौधे को नीचे की तरफ से साफ़ सुथरा जितना रखेंगे ऊपर के ब्रांचेस में आपका फंगस का अटैक उतना कम आएगा। तो ये एक बड़ा काम रहता है नर्सरी में। और जो नीचे के बड़े बड़े पत्ते हैं उनको हटा देंगे तो ऊपर से नए नए ब्रांचेस ज़्यादा आएंगे। ये देखिए ऊपर के नीचे के साइड के जो बड़े बड़े पत्ते हैं उसको हटा दें, उससे क्या होगा नीचे से जो ब्रांच भी ज़्यादा खिलेंगे और ऊपर की जो है टहनियाँ नई नई ज़्यादा निकलेगी। तो ये बहुत एक सीक्रेट तरीका है। अब दिखाता हूँ कटिंग कैसे करते हैं। कटिंग के लिए आप लोग दो से तीन इंच की या चार इंच की कटिंग ले ले। ये शार्प ब्लेड लेके, साफ ब्लेड लेके देखिए ये कटिंग ले रहे हैं। ये सारे जाइंट वैरायटी के कटिंग है और जो भी कटिंग सब एक ही तरीका है, जाइंट हो, पॉम पॉम हो, कोई भी तरह का हो। और इसमें लाल है, पीला है, लाल और भी तरह तरह के कलर है, ग्रीनिश कलर है, हर तरह का कलर है, स्पाइडर टाइप के ब्रांचेस हैं। और ये देखिए अब जाते हैं, ये जो पौधे हैं ये पॉम पॉम वैरायटी के पौधे हैं, उनके भी ब्रांच काट लिया जाता है। अभी टाइमिंग है कि आप इसका कटिंग लगा लें, ये जून महीना जुलाई महीना इसका प्रोपागेशन करने के लिए, और जो ये है Chrysanthemum या गुलदाउदी उसको ग्रो करने के लिए बहुत आइडियल टाइम होता है। तो देखिए इस तरह के कटिंग लेके उन्होंने ये बिठा रहे हैं इस तरह से। देखिए ये कटिंग ले लिया है उन्होंने, देखिए ये कटिंग लिया। और कटिंग लेने के बाद इसको क्या करना पड़ता है, फंगिसाइड का घोल में इसको डुबाया जाता है। ये दो ग्राम पर लीटर सैफ फंगिसाइड पानी में घुला हुआ है, इसमें एक बार डीप कर लिया जाता है, फिर उसको पानी को झाड़ के इसको रख दिया जाता है। रखने के बाद इसको बालू, रेत या बजरी, जो अच्छी तरह से धुलाई हुई बालू, रेत या बजरी है, वो इस तरह से जो तो चाली है या चारी है, छोटे से जो पतले पतले गमले होते हैं जो कम हाइट के, उसमें ये सब बिठाया जाता है। और इसमें इसको पौधे में कन्वर्ट होने में करीब 12 से 15 दिन में ये रूटिंग कंप्लीट हो जाती है। तो देखिए यहाँ पर एक एक बंच बनाया जाता है और ये रूटिंग हार्मोन पाउडर, ये cutting edge rooting hormone powder है, उसमें क्या करते हैं, नीचे के जो हिस्सा है उसमें करीब एक इंच हिस्सा इसमें पाउडर में लगा लिया जाता है पूरा। ये रूटिंग पाउडर है। इससे क्या होता है, रूटिंग बहुत फास्ट होती है। रूटिंग जो है संख्या में जो है रूट्स बहुत ज़्यादा संख्या में रूट आती है। तो ये देखिए ये बंच करते हैं। बंच करने के बाद ये पूरा तरीका है नर्सरी का तरीका। अगर आप नर्सरी ग्रो करना चाहते हैं तो इस तरह का आप सीख भी सकते हैं। और ये देखिए इस तरह से पीछे बालू है, बालू का जो गमला है उसको कैसे बिठाया, कैसे छेद किया जाता है उसमें, वो भी एक तरीका है। और एक एक ट्रे में करीब पचास पौधा ग्रो किया जाता है। दो रो में ये जो है कटिंग लगाई जाती है। ज़्यादा कंडेंस नहीं किया जाता है क्योंकि ज़्यादा कंडेंस करेंगे तो इसमें फंगस का अटैक का डर ज़्यादा रहता है। तो इस तरह से देखिए ये बंच कर लिया जाता है। बंच करने के बाद नीचे की साइड में आपको हार्मोन का पाउडर लगाया जाता है। उसके बाद जो बालू या रेत या बजरी है उसमें भी दिखाते हैं कि आप कैसे इसको कर सकते हैं। चलिए दिखाते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। और एक थोड़ा सा बाकी है उसको कर लेते हैं और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ क्या-क्या करना है। ये सारा बंच उन्होंने इकट्ठा किया। सारे डिफरेंट टाइप के जो गुलदाउदी हैं सबके अलग-अलग बंच करते हैं और अलग-अलग ट्रे में लगाते हैं ताकि पहचान में आए कौन सा पौधा है। और ये तो पत्ते देख के पहचान जाते हैं कौन सी वैरायटी है, वैरायटी का नाम भी वो लोग बता देते हैं। और ये जो छेद करने का तरीका देखिए, दो रो में छेद किया जाता है, एक बाहर की रो साइड में रो होता है और एक अंदर की साइड में और एक रो होता है। करीब पचास छेद किया जाता है एक ट्रे में, करीब दस या ग्यारह इंच के डायमीटर की ट्रे है और उसमें आपको कराया जाता है। इस तरह से देखिए एक एक करके बिठाया जाता है। इस तरह से बिठा बिठा के एक एक इंच तक बालू में दबा के, इंग्लिश से दबा के जो गड्ढा है हमने किया उसको बंद कर दिया जाता है। बंद करने के बाद ये जो तैयार हो जाने के बाद हल्का सा पानी दे दिया जाता है। पानी देने के बाद सेडी एरिया में इसको रख दिया जाता है। करीब और हर दिन सुबह आठ बजे के पहले पानी देना पड़ता है, इसमें हल्का हल्का पानी देना पड़ता है क्योंकि मॉइस्चर मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप पानी नहीं देंगे तो ये पौधे जो है सूख जाएंगे कटिंग और आपके पौधा ख़राब हो सकती है। अभी जो बालू में अभी पानी है, अभी आप बालू में पानी नहीं देने से भी चलेगा, लेकिन कल से आपको सुबह से आठ बजे से हर दिन आपको पानी देना है, थोड़ा थोड़ा मॉइस्चर देना है ताकि ये जो है मॉइस्चर बना रहे। ये देखिए पूरा लगा लेते थे इसमें। लगाने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ यह कहाँ पर सेमी शेड में, शेड एरिया में जहाँ पर प्लास्टिक की कवर किया गया है उस तरह का शेड में लगा दिया जाता है, रख दिया जाता है और हर दिन थोड़ा थोड़ा पानी दिया जाता है और चौदह पंद्रह दिन में ये तैयार हो जाता है ट्रांसप्लांट करने लायक। पूरा तरीका मैं दिखाता हूँ, आप पूरा देखिए वीडियो, आप पूरा तरीका सीख जाएंगे। और देखिए ये जो है पचास के करीब कटिंग ये लग गई है। अब जाके शेड में इसको रख दिया जाता है। चलिए शेड में दिखाता हूँ मैं कहाँ रख दिया जाता है। ये देखिए उल्टा गमला करके एक तो उसका ऊपर बिठा दिया जाता है और उसमें हल्का सा पानी दे दिया जाता है। उसके बाद इसको हल्का सा इसको कवर कर दिया जाता है, जो छावनी है इसे छावनी दे दिया। हर दिन उठाया जाता है छावनी को और पानी दिया जाता है। दोस्तों ये देखिए आपको ये रूटिंग दिखा रहे हैं कैसे रूटिंग होती है दस पंद्रह दिन बाद। ये देखिए एक एक करके उठा देते हैं और ये देखिए कितनी रूट्स होती है। इसको क्या करते हैं, थाम पॉट में लगा लिया जाता है, थाम पॉट में, थाम पॉट में बिठा के उसको आपको ट्रांसप्लांट किया जाता है। और दस पंद्रह दिन थाम पॉट में रखने के बाद अगर आप चाहे तो तीन इंच के गमले में ट्रांसप्लांट कर सकते हैं या फिर आप पाँच इंच के गमले में चाहे वो भी ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। और अगर आप चाहे तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनका नंबर है, वहाँ से पौधा खरीद सकते हैं। इस तरह का थाम पॉट में पौधा भेजा जाता है और थाम पॉट में आप काफ़ी दिन पौधा रख सकते हैं। ये देखिए कितनी रूट्स है, थोड़ी थोड़ी मिट्टी करके। तो ये बहुत आसान तरीका है Chrysanthemum या गुलदाउदी जून जुलाई अगस्त में आप प्रोपगेशन कर सकते हैं और आप चाहे तो इसका कॉमर्शियल खेती भी कर सकते हैं ये इसकी। और ये इतना सारा देखिए यहाँ लाखों पौधे हैं तैयार होकर बैठे हुए हैं। अगर आप चाहे तो ख़रीदना तो ऑनलाइन आपको ऑर्डर कर सकते हैं। ये देखिए क्या क्या रूट्स है, भरी पड़ी है एकदम एकदम बिल्कुल तैयार हो गए। ये लोग एक एक इंची में ट्रांसप्लांट करेंगे पौधे को और आपको ऑनलाइन सेल कर सकते हैं। करीब होलसेल में अगर चाहें तो पाँच सौ या हज़ार पौधे लेंगे तो तीन से चार रुपया प्राइस है और उस हिसाब से आप ऑर्डर देंगे ऑनलाइन, उनका पेमेंट करेंगे तो वो आपको पौधा भेज सकते हैं। ये देखिए क्या शानदार प्लांट्स है और आप इसके हिसाब से जितनी जितनी वैरायटी चाहिए उतना उतना वैरायटी बाई नेम इनसे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं और उन्होंने बाई नेम आपको कुरियर में ये पौधा भेज देंगे और आपको जहाँ पर भी है तीन चार दिन में ये पौधा पहुँच जाता है, इंटैक्ट पहुँच जाता है और आप गुलदाउदी शौक जो है, अगर गुलदाउदी लगाने का शौक आप पूरा कर सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो पसंद आए, पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल में नए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें। ये वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।